अगर आप लोग को मीठा काने का मन कर रहा तो अगर बैटे बनाएं कुछ ही मिन्टों में ब्रेड के गुलाब चामुन और इसे बनाने के लिए वीडियो को लास्त तक देखे साथ में मारे चैनल को सब्सक्राइब कीचे और बेल आइकन दबने ना बूले जिससे के मारे आने आपका स्वागत है मेरी एल किचन में तो आज हम बनाएंगे ब्रैट से गुलाब चामुन तो गुलाब जाओन बनाने के लिए में क्या-क्या सामन चाहिए चलि हम आपको दिखाते हैं ब्रैट के पीसे आठ से तस पीसे जो हमने इसके कॉनर काट दी है साइट से ब्राउन क करेंगे तो सबसे पहले हम बनाती बनाएंगे इसका शुगर शीरफ जो की चाशनी जो रसकुल्य की चलिए शुरू करते हैं हम यहां पर लेंगे डेड़ ग्लास पानी अब लाब जाओन की चाशनी बनाने के लिए अब इसमें हम डालेंगे एक कप छीनी हम घ्राउन कर देंगे जब पानी में आपका वॉयल आ जाएगा तो इससे ज्यादा पकाना नहीं है मुलाब जाओन की चाशनी के लिए थोड़ा से उबलाए तो दो से तीन मिनटे से पका के इसे हम साइट से रख देंगे इसे तोड़ा हम चला देंगे है हमारे पानी में वबाल आचुका है तो इसे हमें दो से तीन मिनट उबालना है उसके बाद हमाग गयास बंद कर देना है इसमें य्द्ध पाउर्डर हम अभी एड़ नहीं करेंगे जब हम इसे दुबारा गरम करेंगे तह इसमें तो हम थोड़ा सा एलाइची पाउडर एड करेंगे है को यह से मुपन्त करते हैं गया इसको है तो गुलाब जाउन का डू बनाने के लिए हमें ब्रेट्स को या तो हम मिक्सी मडल के कर सकते हैं या तो इसे हम हाथ से तोड़ लेते हैं तो हम यहाँ पर हाथ से तोड़ लेंगे इसे छोटा छोटा पीसिस में अब इसमें हम दूद करेंगे एड दूध से हम इसका डो करेंगे रेड़ी तो दूध सारा नहीं डाला एक साथ डो हमारा गीला हो जाएगा तो थोड़ा-थोड़ा करके हमें इसमें दूद एड़ करना है कि दोस्तों अगर आप लोका डू अगर ज्यादा गीला हो जाता है तो आप उसमें ब्रेड और एड़ कर सकते हैं और दिहान रखना दोस्तों कि डो हमारा चिकना बनना चाहिए अगर आपका डो गीला हो जाए तो आप उसमें ब्रेड और डाल सकते हैं अब इसमें हम मिलाएंगे इलाइची पाउडर हाफ टी स्पूल अब इसे मुला लेंगे अच्छे से और इसे मिलाने के बाद इसे हम 10 से 15 मिनट उठा कर रख देंगे यह थोड़ा सा फूल जाएगा ठीक है अब यह हमारा डो बढाया चाहिँए अब इसमें बनाएंगे घुलाब जावन का साइज अपने साब से आप रख सकते चोटा चाहें चोटा बड़ा चाहें मिडियॉARRYL हम लेंगे थोड़ा सा दो मेंसे इस तरीके से हात्व पर रखेंगे इसे हम दोनों हातों केहते overlी की सपोर्ट से से हम और दौनों हाथों की हतियरी की मदद से इसे हम बीच में रखेंगे इस तरीके से हलका सा प्रेस करके इसे इस तरीके से गोल कर लेंगे कि अगर आपका डो चुपक रहा है यातों पर तो आप हलका सा देशी की या अउय लगा सकते हैं प्रोपर शिप देने के लिए से हम कोल कर लेंगे इस तरीके से हमारा गुलाब जाओन रेडी हो जाएगा हमने इस सारे गुलाब जाओन रेडी कर लिए अब हम इससे करते हैं डीफ फ्राई चलिए गुलाब जाओन बनाने के लिए हमने यहां पर ओल लिया है हमें ओल जितरेश से सिख जाएं तो सबसे पहले हम उइल को गरम करेंगे कि ऑल गरम हो जाए और गरब होने के बाद हम चेक कर लेंगे तो छोड़ने चंधा ठीकर ढलके कि हमारा एल हुआ यह नहीं हुआ अभी मारा ओयल करम नहीं हुआ है इसका टेंपरिचर देखना बहुत जुरूरी है अगर आप ठंडे तेल में अगर आप गुलाब जमन डाल देते हो तो आप गुलाब जमन फट जाएंगे तो इसलिए हमेशा सबसे पहले टेंपरिचर चेक करना ओयल का उसके पाद आपको ग आप जमन जो हमने रेडी कर रखे हैं और इसकी सबसे पहले करते हैं ग्यास को स्लो मीडियम फ्रेम पर कर देंगे इसे हम और उनको डालने के बाद थोड़ी दिर तक उनको हिलाना नहीं है बलकुल भी अब थीरे-दीरे करके इस ओयल को ऐसे इस तरी के से हिलाएंगे इनको हमारे गुलाब चाओं का कलर आ रहा है अब यह हमारे थोड़ा साओर करना करना ही होना फलका साओर हमारे गुलाब जामन रेडी है अब इसे हम निकाल लेंगे अब हम गुलाब जामन के चाशनी पर दुबारा गरम करेंगे जिससे की गुलाब जामन के अंदर तर चाशनी चली जाए हिए अब इसके अंदर हम डालेंगे लाइचिय पॉर्टर थोड़ा साओ गुलाब जामूं की चाशनी को गरम हमने इसलिए किया है जिससे की गुलाब जामूं अंदर तब चाशनी को सोग लें तो इसे हम बंद करते हैं गैस को अब इसमें हम गुलाब जामूं डाल देंगे और इसे हम दो गंटे तक के लिए रख देंगे इसे हमारे गुलाब जाम को दो गंटे हो चुक हैं अब इसे हम करते हैं सर्फ यह हमारे रेडी हो चुके हैं ब्रैट के गुलाब जामूं अब इसके हम करते हैं गार्निशिंग पिस्ता है थोला सम पिस्ता डालेंगे अब केसर डालेंगे हमारे गुलाब जामूं रडी है अगर आप लोग मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए साथ में बेल आए गंदवाना ना भूला है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नमस्ते